हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम dd singh है और आज के सेशन में मैं आपको calculating time complexity of constant algorithm के बारे में बताऊँगा। बेसिकली टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को मेजर करने के बहुत सारे तरीके होते हैं और उसमें अलग-अलग तरह की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है, बट कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जहाँ पर जो टाइम होता है ना वो कांस्टेंट होता है। तो वो सारी कौन सी कंडीशंस होती हैं? सो नंबर वन, सबसे पहले मैं आपको वो कंडीशंस बताना चाहता हूँ जिसमें टाइम जो रहता है ना, एग्जीक्यूशन जो टाइम रहता है वो कांस्टेंट रहता है। जैसे जब भी कभी आप कोई भी कोड लिख रहे हैं और उसमें कोई वेरिएबल डिक्लेयर करें, जैसे मैंने कहा आपसे इंट वेर, डिक्लेरेशन के टाइम पर जो एग्जीक्यूशन टाइम होगा वो कांस्टेंट होगा। और जब भी कभी कांस्टेंट एग्जीक्यूशन टाइम हमको बताना होता है उस जगह पर हम लोग ऑर्डर ऑफ वन का यूज करते हैं। जब भी कभी कहीं पे असाइनमेंट करना हो, जैसे मैंने यहाँ पर where is equal to ten कर दिया, या कभी कोई कैलकुलेशन करनी हो लाइक टू इंटू फाइव कर दिया, कोई कंपैरिजन स्टेटमेंट लिखा हो, let us assume like हम कहीं पे एज को चेक कर रहे हैं, लाइक कि एज हमारी 18 से ज्यादा है या नहीं है, कोई एलिमेंट एक्सेस करा रहे हैं हम लोग, जैसे किसी एरे में से हमें कोई एलिमेंट एक्सेस कराना हो, या किसी फंक्शन को कॉल करना हो, या कभी कोई किसी फंक्शन से कोई वैल्यू रिटर्न करानी हो, इन सारी सिचुएशन में जो एग्जीक्यूशन टाइम रहेगा ना वो कांस्टेंट रहेगा। ये चीज हम कुछ एग्जाम्पल के साथ समझते हुए चलते हैं। मेरी समझ में जब आपको ज्यादा समझ में आएगा, राइट। सो एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ। सी, जैसे हमारे पास कोई एक मेथड है, आप java में नॉर्मली फंक्शन को मेथड कहते हैं। जब भी कभी कोई फंक्शन किसी क्लास के अंदर होता है वो मेथड होता है। जैसे सम नाम का एक मेथड है। अब इसमें कोई भी इंसान जब भी कभी इसे कॉल करेगा, इसमें दो वैल्यू डालेगा, लेट से टेन और ट्वेंटी करके वैल्यू उसने डाली। सो ये टेन हमारा एक्स में आ गया होगा और ट्वेंटी हमारा कहाँ पर आ गया होगा, वाई में आ गया होगा। अब आप खुद देखिए, हम यहाँ पे सिंपल सी ये कैलकुलेशन ही तो कर रहे हैं। सो एक्स का हमने यूज किया, उसके लिए एक टाइम लग गया। अब ये टाइम, यूनिट ऑफ टाइम जो होता है वो it can be in millisecond, seconds, ये हमें यूनिट का पता भले ही नहीं होना चाहिए। ऐसे बाई के लिए एक यूनिट ऑफ टाइम लग गया, एक प्लस के लिए लग गया। जब इस कैलकुलेशन को आप किसी को असाइन करा रहे हो, एक उसके लिए लग गया। तो ओवरऑल यूनिट ऑफ टाइम जो है ना, which is what, four.
यहां से हमने वैल्यू को रिटर्न करा दिया। सो, यहां पर मैं आपको बस ये समझाना चाहूंगा कि ये चाहे टोटल टाइम अगर मैं आपको पता लगा के बताऊं, टोटल टाइम कितना होता है बताइए? फोर प्लस टू ना, फोर प्लस टू, एक हमने रिटर्न के लिए लगा दिया, एक रिजल्ट के लिए लगा दिया, ऐसे करके रख लिया, राइट। तो ओवरऑल टाइम कितना हो रहा है? सिक्स यूनिट ऑफ टाइम ना। ये नंबर क्या है, कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसको जो भी कोई डिजिट्स होते हैं ना, उसको बेसिकली हम लोग कांस्टेंट टाइम से पहचानते हैं। वैसे मैं आपको पहले कंडीशंस बता चुका हूं, कहीं पे असाइनमेंट हो रहा हो, कैलकुलेशन हो रही हो, कोई वैल्यू हम लोग रिटर्न करा रहे हो, उन सारी जगह पर जो टाइम होता है वो कांस्टेंट होता है। और सबसे बड़ी ट्रिक बताऊं आपको मैं, जब भी कभी कांस्टेंट टाइम की बात हो उसमें लूप नहीं होना चाहिए। So loop is not given here, यहां पे लूप दे ही नहीं रखा है हम लोगों ने। सो, एक एग्जाम्पल और देखते हैं, चलिए सेकंड एग्जाम्पल सी। यहां पर किसी ने ये फंक्शन कॉल किया होगा, इसमें एरे सप्लाई किया, लेट से कोई भी एक एरे है, in that we are having some values like ten twenty thirty, और ये इसके इंडेक्सेस होते हैं। ये इसके क्या होंगे? इंडेक्सेस होंगे। कोई भी एआरआर टाइप का वेरिएबल इससे पॉइंट कर रहा है, और यहां पर आपने कोई भी एक इंडेक्स सप्लाई कर दिया, लेट से वन। तो जब कभी किसी इंडिविजुअल इंडेक्स पर से हम कोई वैल्यू एक्सेस कर रहे होते हैं ना, उसमें भी जो एग्जीक्यूशन टाइम होता है ना वो कांस्टेंट होता है। कैसा होता होगा? कांस्टेंट होता है। और रिटर्न करते वक्त भी returning function, accessing the element, यहां पर हमेशा जो एग्जीक्यूशन टाइम होगा वो कांस्टेंट होगा। अगला पॉइंट देखते हैं, नंबर नेक्स्ट सी, ये थर्ड एग्जाम्पल है। यहां पर वैल्यू हम इनिशियलाइज करा रहे हैं, यहां पे कोई छोटी मोटी कैलकुलेशन कर रहे हैं, यहां कोई कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो ओवरऑल इसके अंदर भी जो टाइम होगा, आप देखिए डिक्लेरेशन के लिए एक यूनिट होगी, एक असाइनमेंट के लिए होगी, अगेन डिक्लेरेशन के लिए होगी, बट अल्टीमेटली निकल के तो नंबर ही आ रहा है ना। आप इसे ऐसे समझो, यहां पे डिक्लेरेशन और असाइनमेंट है, कांस्टेंट एग्जीक्यूशन टाइम है, यहां पर भी डिक्लेरेशन और असाइनमेंट, कांस्टेंट एग्जीक्यूशन टाइम है, यहां एक कैलकुलेशन हो रही है, अगेन ऑर्डर ऑफ वन होगा, यहां पर भी कैलकुलेशन हो रही है। सो एट द एंड जो इसका जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगा, again this is what order of one. Number next, आपको मैं कुछ और भी आपको बताने जा रहा हूं, ऐसे मेरे पास कुछ और एग्जाम्पल्स होंगे। नेक्स्ट सी, यहां पर आपने कोई एरे लिस्ट होता है java में, एक डायनामिक एरे होता है, यहां पर डेटा आया, उसका पहला एलिमेंट निकालना है। आपने तो इंडेक्स सप्लाई किया है ना, अब वो लिस्ट कितनी भी बड़ी हो उसमें से हमें तो पहला एलिमेंट निकालना है। वो एलिमेंट हमारा कहां पर आके स्टोर हो गया होगा, फर्स्ट एलिमेंट के अंदर आके, वो यहां पर आके स्टोर हो गया, right. So these are like some examples. Interviewer कभी-कभी इंटरव्यूअर आपसे ये जरूर पूछ सकते हैं कि भाई आप इसका एक ग्राफ बना के दिखाइए हमको। सो, मैं आपको एक लास्ट मिनट टिप देना चाहता हूं इसमें। सी, कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेना, यहां पर ये वाला जो एक्सेस होता है ना आपका, दिस वन, ये इनपुट का होता है, वॉल्यूम ऑफ द डेटा, वो इनपुट कितना भी, और ये बेसिकली टाइम होता है हमारा, जो सीपीयू उसकी कैलकुलेशन में जो टाइम लेता होगा। This is for what input और time taken by what CPU. आप इस पर कितना भी इनपुट बढ़ा लेना, जो टाइम होगा वो हमेशा कैसा होगा बेटा, कांस्टेंट होगा, which is known as the order of work. यहां पर भी एक डायग्राम दे रखा है, ये हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है, ये इनपुट के लिए होता है बेसिकली। चाहे आप कितना भी लोड डाल लीजिए इस पर, सीपीयू जो कैलकुलेशन करेगा, जो कंप्यूटेशन करेगा, उसमें जो टाइम लेगा ना, वो हमेशा कांस्टेंट होगा। तो उसके लिए मैंने स्ट्रेट लाइन आपको यहां पर बता दी। सो, आपको ये जानकारी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में बताना, आपका कोई और सजेशन हो वो भी आप मुझे देना। सो, आप इसके अंदर ये कंडीशंस जरूर ध्यान रखें। मैंने जितने भी एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं उसमें या तो मैंने कहीं डिक्लेयर का यूज किया होगा, इधर I have used what declaration का यूज किया है, या मैंने चीजों को असाइन किया, या कोई कैलकुलेशन किया, कोई कंपैरिजन किया है, या किसी एलिमेंट को एक्सेस किया, या किसी फंक्शन को कॉल किया है, या कोई वैल्यू मैंने रिटर्न कराई होगी। ये सारी चीजें मैंने इसके अंदर आपको बताई हैं। So guys, thank you so much.